नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पूर्वी शुक्ला और आप देख रहे हैं बोर्ड स्काई सर्दियों में हम अपने शरीर को धकनी पर तो पूरा ध्यान लगा देती हैं लेकिन भूल जाते हैं कि हमारे शरीर का एक बेहत नासुक हिस्सा पूरी सर्दियों खुला ही रहता है हमारे आखे सर्द मौसम और बरफिली हवाओं से बहुत प्रभावित होती हैं सर्दियों में आखों में जाने वाली धूल मिटी गर्मियों से अधिक नुकसान पहुचाती है क्योंकि इस मौसम में आखों के अंदर धूल जम जाती है और इंफेक्शन पैदा कर सकती है सर्दियों के इस मौसम में आपकी आखों में जलन, धुंदला दिखना और देखने में किसी तरह की दिक्कत आ रही हो तो उसे नजर अंदाज ना करें आए जानते हैं सर्दियों के मौसम में आप कैसे अपनी आखों को सुरक्षत रख सकते हैं सर्दियों में घर से बाहर सुष्क हवाओं और घर के अंदर सुष्क गर्मी के कारण अक्सर ड्राइ आई सिंड्रॉम हो जाता है आखों में नमी की कमी हो जाना आखों के लिए बहुत अधिक नुकसान दायक होता है ऐसे स्थिती में लुब्रिकेटिंग आई ड्रॉब के इस्तमाल से राहत मिल सकती है ये आई ड्रॉब आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर उपलब्द हो जाएगा ये प्राकरतिक टियर लेयर की मदद करता है और आसों के तुरन सुख जाने से आखों को बचाता है आप ये तो जानते हैं कि जब बाहर गर्मी हो तो अधिक तरल पदार्थों का सेवन करना चाहिए लेकिन सर्दियों में ड्राई आई से बचने के लिए हाइड्रेट रहना भी उतना ही जरूरी है शायद ही आपने इस बात पर ध्यान दिया हो रोज पर्याप्त मात्रा में पानी पीने से ड्राई आई की स्थिती में काफी लाब होता है खास्तोर पर तब जब आप सरद और सुष्क परसितियों में बाहर निकल रहे हो जब आप किसी चीज पर ध्यान लगाते हैं तो आपकी पलको को जपकाना सामान से कम हो जाता है बहुत अधिक ध्यान लगाने पर तो पलको का जपकना लगभग बंद भी हो जाता है जैसे मुबाइल स्क्रीन, टीवी, आदी की स्क्रीन पर देखते हुए कम पलके जपकाने से आखे सुश्क हो जाती है इसलिए अगर आपको अपनी आखों में खुश्की महसूस हो रही है भारीपन भी हो रहा है तो पलको को ज़्यादा जपकाना शुरू कर दे कम्प्यूटर और लाप्टॉप पर देर तक काम करना आपकी आखों को सुश्क बना कर उन्हें ठका सकता है कम्प्यूटर पर काम करते हुए थोड़ी थोड़ी देर में ब्रेक ले और अपनी आखें किसी और तरफ करें जब आप computer पर देर तक के लिए काम कर रही हो तो हर 20 minute में 20 foot दूर रखी किसी चीज को 20 second के लिए देखें अगर आपको घर के बाहर काफी रहना पड़ता है तो कोशिश करें कि आपने sunglasses पहने हुए हो ये आपकी आँखों की दो तरह से रक्षा करता है sunglasses लगाने से सुष्क हवाए सीधे आपकी आँखों में नहीं लगती जिससे आँखे सुष्क नहीं हो दी दूसरा ये आपकी आँखों को UV सुरक्षा प्रदान करते हैं अगर आप बर्फ के बीच जा रही हैं तो फिर sunglasses लगाना आपके लिए बहुत सरूरी हो जाता है क्योंकि बर्फ सुरज के UV प्रकाश को 80% तक reflect करता है इस वीडियो में फिलाल इतना ही हम जल्द लोटेंगे ऐसी ही जानकारियों के साथ तब तक के लिए जुड़े रहे हमारे साथ